नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में दो सीटों पर उपचुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही BJP वर्सेस महागठबंधन महायुद्ध का शंखनाद हो चुका है। तारीखों का तो ऐलान हो गया, अब चर्चा उम्मीदवार के ऐलान की सबसे ज्यादा हो रही है। अगर बात करें दोनों सीटों की तो जिसके जिसके वो सीट हैं उनके उनके कैंडिडेट उस सीट पर लगभग तय हैं। यानी कि मोकामा में anant singh की पत्नी नीलम देवी और गोपालगंज में सुभाष सिंह की पत्नी कुसुम देवी। अब बात कर लेते हैं विरोधियों की, तो देखिए मोकामा BJP तो लड़ी ही नहीं है। अगर देखा जाए पिछले दो दशकों से तो मोकामा की सीट पर उसने कभी उम्मीदवार नहीं उतारा, सोचा भी नहीं था कि मोकामा में उम्मीदवार उतारने की नौबत आएगी। लेकिन नीतीश कुमार के पलटी मारने के बाद अब BJP को मोकामा में भी उतरना पड़ेगा और लड़ाई लड़नी होगी anant singh के जनाधार से, anant singh के ताकत से। नीलम देवी जरूर सामने हैं, लेकिन पीछे anant singh ही खड़े हैं। अब देखिए BJP के पास सबसे बड़ी समस्या उम्मीदवार को लेकर हो गई कि अब लड़ाए तो लड़ाए किसे, लेकिन कई नाम चर्चा में आए। मोकामा वाले lalan singh का नाम भी आया कि हो सकता है कि जेडीयू अब छोड़ के उपचुनाव लड़ने के लिए BJP के पाले में आ जाए, भरसक प्रयास भी कर रहे हैं। पर BJP क्या किसी बाहरी को टिकट दे देगी? क्योंकि BJP खुद को कार्यकर्ताओं की पार्टी कहती है। उसका कहना है कि संगठन के दम पर ही हम आगे बढ़ते हैं और संगठन में तवज्जो कार्यकर्ताओं को ही हम ज्यादा देते हैं। ऐसे में एक नया नाम BJP mokama की सीट पर इस बार लेकर आ सकती है। चर्चा है Ramsagar Singh की। जी हां, Ramsagar Singh mokama के ही रहने वाले हैं, पेशे से डॉक्टर हैं, लंबे समय से BJP में काम कर रहे हैं, संगठन खूब देखते हैं, अभी प्रवक्ता के पद पर हैं, अधिकतर समय दिल्ली से पार्टी के लिए काम करते हैं, अपना पेशा भी देखते हैं। लेकिन चर्चा यह है कि वो इस बार के मोकामा उपचुनाव में पार्टी की तरफ से उम्मीदवार बनाए जा सकते हैं। हालांकि उनके उम्मीदवार बनने में भी रोड़े की कमी नहीं है, क्योंकि surajbhan singh भी मैदान में हैं। surajbhan singh अभी रालोजपा में है, यानी पशुपति पारस गुट में। पशुपति पारस गुट एनडीए में है, खुद पशुपति पारस केंद्र में मंत्री हैं। ऐसे में surajbhan singh के तरफ से जो खबर मिल रही है उसके अनुसार वो चाहते हैं कि उनके भाई कन्हैया कुमार सिंह को एनडीए की तरफ से उम्मीदवार बनाया जाए मोकामा उपचुनाव में। लेकिन BJP इस बार मोकामा के रण में उतरने को बिल्कुल तैयार नजर आ रही है और Ramsagar Singh के नाम की चर्चा अब ज्यादा चलने लगी है। देखिए, बात मोकामा की होती है तो कई चेहरे और कई दृश्य हमारे सामने आ जाते हैं। एक तो ये आता है कि anant singh को क्या हराया जा सकता है मोकामा में, लेकिन कुछ भी हो सकता है, राजनीति है। नीलम देवी इस बार राजद की उम्मीदवार होंगी, महागठबंधन से होंगी तो जदयू का भी समर्थन होगा। ऐसे में BJP अकेले क्या करेगी मोकामा में? Ramsagar Singh के बारे में बताएं तो मोकामा के हैं, लेकिन बिहार में कई लोकसभा और विधानसभा सीटों के प्रभारी रहे हैं, जिला के भी प्रभारी रहे हैं। पिछली बार जब 2019 का चुनाव हुआ था लोकसभा का तो बेगूसराय के प्रभारी थे। आपको मालूम ही है कि कितने लाख वोटों से बेगूसराय में गिरिराज सिंह चुनाव जीत गए, जो कि पहले नवादा छोड़कर बेगूसराय आने को तैयार नहीं थे। इसके पहले अगर बात करें 2014 की, तो 2014 में परिस्थितियां कुछ इस प्रकार बनी थी कि Ramsagar Singh लोकसभा चुनाव की तैयारी मुंगेर सीट पर खूब कर रहे थे। यह भी तय हो गया था कि अगर जेडीयू अब बाहर हो गई है, एनडीए से BJP को अकेले लड़ना है, तब वो मुंगेर की सीट से उम्मीदवार होंगे। सब तैयारियां हो गई थी, लेकिन अंत में जब रामविलास पासवान ने BJP के साथ गठबंधन कर लिया, मुंगेर की सीट जो है वो लोजपा के खाते में चली गई। ऐसे में वो ज्यादा कुछ कर नहीं पाए, केवल और केवल जो संगठन के तरफ से निर्देश मिले कि लोजपा के उम्मीदवार को जिताना है तो उन्होंने वीणा देवी का समर्थन कर दिया। लेकिन इस बार मामला बिल्कुल उनके अनुसार नजर आ रहा है, यानी BJP अब बिहार की राजनीति में अकेली है, उसे मोकामा में एक अच्छे और दमदार उम्मीदवार की जरूरत है। Ramsagar Singh शायद उसे पूरा कर सकते हैं, एक बेहतर छवि के इंसान हैं, डॉक्टर हैं पेशे से, और मोकामा में लड़ाई हमेशा बाहुबलियों की हुई है। तो क्या Ramsagar Singh को BJP इस बार उम्मीदवार बनाने जा रही है? सूत्रों से खबर तो यही मिल रही है। अगर Ramsagar Singh mokama के रण में उतरते हैं तो क्या गुल खिला पाएंगे? BJP के उम्मीदवार के तौर पर वो anant singh की पत्नी नीलम देवी को कितनी टक्कर दे पाएंगे, ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल कल से यानी कि 7 अक्टूबर से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। 14 अक्टूबर आखिरी तारीख है। उसके पहले ये BJP को तय करना है कि उम्मीदवार कौन होगा, यानी कि ऐलान करना है और नामांकन भी करना है। सबसे पहले चर्चा lalan singh जो मोकामा वाले हैं उनकी चल रही थी, लेकिन खबर यह है कि Ramsagar Singh को BJP इस बार मोकामा के उपचुनाव रण में उतारने जा रही है। हालांकि जो सूत्रों से खबर है वो कितनी सही साबित होती है ये तो वक्त ही बताएगा। आप बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।